Everyone welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस छोटी सी वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कि आरबीआई का जो Descriptive Program मैं रन करता हूँ उसका मैंने एक नया प्लेटफॉर्म डेवलप किया है। तो पहले काफ़ी सारी चीज़ें मैं मैनुअली किया करता था और काफ़ी सारी चीज़ों में स्टूडेंट्स को मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स पे जाके चीज़ों को एक्सेस करना पड़ता था। फॉर एग्जांपल, अगर किसी को मेरे नोट्स लेने हैं तो उसको टेलीग्राम से लेना पड़ता था, अगर उसको आ, मेरे आंसर राइटिंग करनी है तो उसको गूगल क्लासरूम से करना पड़ता था, क्वेश्चंस देखने हैं तो क्लासरूम से देखने पड़ते थे। आ, मतलब डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें जो है वो अगर उसको लेक्चर्स अपना फीडबैक देखना है तो विमियो के प्लेटफॉर्म को यूज़ करना पड़ता था। मतलब डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स को मैं यूज़ कर रहा था। तो फाइनली अब उन सभी चीज़ों को मैंने एक जगह पर इंटीग्रेट कर दिया है। तो आज मैंने सोचा कि मैं आपको उसका एक वॉक थ्रू दिखाऊं कि मेरा जो ये नया प्लेटफॉर्म है वो कैसे स्टूडेंट्स को हेल्प कर रहा है। एक तो मैं आपको और अपडेट देता हूँ कि काफ़ी सारे, जब 2022 का बैच मैंने स्टार्ट किया था तो थोड़े स्टूडेंट्स उस बैच में आए थे और आ, उनमें से कुछ लोग क्वालिफाई कर गए और जो लोग रह गए थे उस बैच में तो उनमें थोड़ा सा डर था कि कहीं ना कहीं शायद हो सकता है कि सर हमसे दोबारा फीस मांगेंगे 2023 के लिए, बट ऐसा आ, नहीं किया मैंने। मैंने 2022 के सारे स्टूडेंट्स को जो भी क्वालिफाई नहीं कर पाए थे उन सबको मैंने 23 में रोल ओवर दिया। मैंने उनको उनसे कुछ चार्ज नहीं किया और उनको वो 23 वाले बैच में भी उतनी ही राइटिंग प्रैक्टिस कर पा रहे जितना कोई नया स्टूडेंट कर पा रहा है। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये था कि मेरा हमेशा से ये मानना है कि अगर कोई स्टूडेंट सक्सेसफुल होता है तो उसके साथ अपना नाम लगाने वाले बहुत सारे लोग आ जाते हैं, लेकिन अगर कोई स्टूडेंट अनसक्सेसफुल होता है या वो एग्ज़ाम नहीं क्वालिफाई कर पाता तो उसका साथ कोई भी नहीं देता। सभी लोग उसको बहुत ही, कहते हैं ना, एक फेलियर की तरह देखते हैं हमारी सोसाइटी में, जो कि उतना अच्छी बात नहीं है, क्योंकि it's just an exam, right. किसी एग्ज़ाम में पास होना या फेल होना आपकी लाइफ का फेट डिसाइड नहीं करता, राइट। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्स में हमको डिस्क्वालीफाई कर जाते हैं और बाद में हम उससे भी बड़ी चीज़ को अचीव करते हैं, राइट। तो ये अब वो प्लेटफॉर्म है, लेट्स गो टू दिस। तो आप जब अब कोई भी मेरा स्टूडेंट जब मेरे इस program में आता है तो मैं उसको इस प्लेटफॉर्म का एक्सेस देता हूँ। और इस प्लेटफॉर्म में सबसे अच्छी चीज़ जो अच्छी हुई है वो ये हुई है कि आप यहाँ पर आकर आप देखोगे कि यहाँ पर मैंने पुअर आंसर्स, एवरेज आंसर और गुड आंसर और एक्सेलेंट आंसर्स, ये एक्चुअली में अगर आप पुअर आंसर्स पे क्लिक करोगे तो आप देखोगे ये सारे फीडबैक्स हैं जो मैंने उन स्टूडेंट्स को दिया है। तो फॉर एग्जाम्पल अनवी हमारे बैच में है और उन्होंने आर्ट वर्सेस साइंस का कोई आंसर लिखा होगा तो मैंने उसको पुअर की रेटिंग दी है इस पर्टिकुलर आंसर पे, तो उसका फीडबैक यहाँ पे लगा हुआ है। तो कोई भी स्टूडेंट यहाँ पे कैटेगरी वाइज जाकर अपने आंसर्स को देख सकता है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे एवरेज आंसर्स से, अगर फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे किसी का गुड आंसर देखना है तो मैं यहाँ पे जाके देख सकता हूँ कि रोल ऑफ आरबीआई निशांत ने लिखा है और वो एक गुड आंसर है, एक अच्छा आंसर है। तो मैं इस पर क्लिक करूंगा और मैं जा करके पूरा इसका एक वीडियो देख सकता हूँ कि इसके आंसर पे मैंने क्या फीडबैक दिया है, इसने कौन-कौन से पॉइंट्स लिखे हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो more than hundreds of good answer यहाँ पे अवेलेबल है।
ऑलमोस्ट 91 गुड आंसर आपको यहाँ दिख रहे हैं। एवरेज में we have 135 answers, poor में आई हैव 128 आंसर्स, और अगर आप एक्सीलेंट वाली कैटेगरी में जाओगे तो अभी तक सिर्फ 6 ही लोगों को मैंने एक्सीलेंट दिया है। बट ये वो आंसर्स हैं, अगर आप इनके आंसर्स को पढ़ोगे तो आपको सच में लगेगा they have written such beautiful answers. तो इस तरह से पहली चीज़ तो ये हो गई। दूसरी चीज़ जो यहाँ पर मैंने ऐड की है वो नोट्स सेक्शन है। तो अब यहाँ पर आप सारे नोट्स को भी एक्सेस कर सकते हो। मेरे जितने भी नोट्स हैं उन सबको मैं एक ही जगह पर ले आया हूँ, तो कोई भी जो प्रिपरेशन कर रहा है उसको यहीं से सब कुछ एक्सेसिबल हो जाएगा। इसके अलावा जो अगली चीज़ है वो है रिसोर्सेज। तो मैं काफ़ी सारे नए नए टॉपिक्स जो आते हैं, जैसे ग्रीन बॉन्ड के ऊपर आया था, सीबीडीसी, कैसे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करें, कैसे कॉर्पोरेट गवर्नेंस 4.0 क्या है, और ऐसे जितने भी नए नए टॉपिक्स आते हैं, जैसे कल ही एक टॉपिक मैंने यहाँ अपलोड किया, that is called climate finance. तो ऐसे जो भी आर्टिकल्स आते हैं अच्छे अच्छे न्यूज़पेपर्स में, मैं उनका एक समरी बना करके यहाँ पे स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करता हूँ। तो ये रिसोर्सेज वाले सेक्शन में आपको वो मिल जाता है। इसके अलावा जो डिस्क्रिप्टिव सेक्शंस हैं यहाँ पर मैं अपलोड कर रहा हूँ, तो यहाँ पे ऑलरेडी मेरा क्लासरूम वाले सेक्शन में तो सब कुछ अपलोडेड है, तो वहाँ से ये इंपोर्ट हो रहा है। तो यहाँ पे जल्दी ही आप सारे क्वेश्चंस भी यहीं पर आप एक्सेस कर पाओगे। और इसके अलावा जो मॉक टेस्ट्स हैं वो भी यहाँ पर मैं सारे अपलोड कर दूंगा, तो एक दो दिन में ये सारा अपडेट हो जाएगा, तो ये भी यहाँ पर सारा आ जाएगा। इसके अलावा जो मैं हर 15 दिन पे एक वर्कशॉप्स कंडक्ट कर रहा हूँ आजकल, और उसका काफ़ी अच्छा फीडबैक आया स्टूडेंट्स का, तो वो वर्कशॉप भी यहाँ पर आ जाएगी। तो स्टूडेंट्स सब कुछ यहीं पर देख पाएंगे और सब कुछ को यहाँ पे प्रैक्टिस कर पाएंगे। तो ये एक छोटा सा अपडेट था इस program पे। तो मुझे लगा कि अगर आप इस program को कंसिडर करना चाहते हो तो डेफिनेटली आप कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि I am trying my level best कि स्टूडेंट को इससे फ़ायदा हो, और मेरे जो फीडबैक होते हैं वो काफ़ी क्रिटिकल होते हैं। I try my level best कि मैं आंसर को word by word, line by line पढ़ करके स्टूडेंट को उसमें प्रॉपर फीडबैक दूँ, सो that कि उसकी इंप्रूवमेंट्स में उसको फ़ायदा हो और वो इम्प्रूव करके अपने आंसर को और बेटर बना सके। इसके अलावा यहाँ पर आप क्यू एन ए सेक्शन है, जिसमें आप क्यू एन ए में जा करके कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हो, बट इसकी ज़रूरत इतनी ज़्यादा पड़ती नहीं है। उसका रीज़न है कि व्हाट्सएप का ऑलरेडी हमारा एक ऑफिशियल ग्रुप है, तो स्टूडेंट वहाँ से सब चीज़ें एक्सेस कर लेता है। तो I hope आपको ये फीडबैक हेल्प करेगा। और यहाँ पे देखो एक लाइन लिखा था मैंने जब ये program स्टार्ट किया था, मैंने अब तक चेंज नहीं किया है। तो ये टोटल 50 इवैल्यूएशन मैंने लिखे थे, बट मैं सच बता रहा हूँ, आ, मेरे पास ऐसे काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जिनके ऑलमोस्ट 50 से भी ज़्यादा, मतलब अप्रॉक्सीमेटली 70-80 क्वेश्चंस वो लिख चुके हैं। तो I believe that अब इस लाइन का इतना मतलब नहीं है, क्योंकि अब मैं अनलिमिटेड ऑप्शन देता हूँ स्टूडेंट को कि वो आराम से लिखें, कोई ऐसा प्रेशर ना लें। उनका काम और उनका या मेरा काम ये नहीं है कि मैं उनके क्वेश्चंस के इवैल्यूएशन काउंट करता रहूँ, राइट। हमारा काम, उनका काम है पढ़ाई करना और लिखना, और मेरा काम है अच्छे से उनके आंसर्स को पढ़ना और इवैल्यूएट करना। अगर हम इन कामों में फंसे रहेंगे तो हम आगे नहीं बढ़ सकते, right. So thank you so much. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, मेरा कंटेंट अच्छा लगता है, तो do subscribe my channel, और अगर आप इस program को ज्वाइन करना चाहते हो तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। Thank you so much.